इंदौर जबलपूर और ग्वालियर के वकीलों को बड़ी दाहत देते हुए हाई कोर्ट ने उनकी सालों पुरानी मांग पर मुहर लगा दी कोर्ट ने आदेश जारी किया है कि जब तक इस्थानिय वकील का वकालत नामा नहीं लगा होगा तब तक उस केस की सुनवाई नहीं होगी इस्थानिय वकील के वकालत नामे के अभाव में केस डिपॉल्ट में माना जाएगा इंदौर हाई कोर्ट के शेत्टराधिकार में आसपास के कई जिले आते हैं वरतमान में इन जिलों के वकील बगएक किसी इस्थानिय वकील से संपर्त से करें सीधे हाई कोर्ट में आचिका दाया कर सकते थे लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकेगा इंदोर से बाहर के वकीलों के लिए जरूरी होगा कि वे किसी इस्थानिय वकील को साथ में रखें जबलपूर से इस संबंद में आदेश जारी हो गए है आदेश में कहा है कि मध्यप्रदेश हाई कोट की इंदोर, जबलपूर और गौलियर बेंच में किसी मामले की सुनवाई के लिए इस्थानिय वकील का वकालत नामा लगा होना अनिवारे होगा इंदोर अभिवाशक संग में फिलहाल 6000 से ज़्यादा सदसी है इन में से ज्यादा तर हाई कोट और जिला कोट दोनों जगह प्रैक्किस करते हैं मंगलगार को जबलपूर से जारे हुए आदेश का सीधा फायदा इन वकीलों को मिलेगा इंदोर से बाहर से किसी केश की सुनवाई करने से पहले हाई कोट ये देखेगी कि उसमें इस्थानी वकील का वकालत नामा लगा है या नहीं इधर जिला और हाई कोट में कोरोना की चलते साथ महिने से नियमित सुनवाई बंद है सिर्फ urgent मामले ही सुने जा रहे हैं वकीलों की मान है कि जल से जल नियम में सुनवाई शुरू की जाए ताकि न्याय विवस्ता पट्रे पर आ सके Powered by Arthroscreening A dedicated center for arthroscopy and sports injuries